Hello friends, Assalamualaikum, welcome back to Ayesha's kitchen. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम से क्रिस्पी और यम्मी रेसिपी, और वो है Halwai टाइप में Aalu Ke Samose बनाना। एकदम देखिए बाहर से एकदम से क्रिस्पी और अंदर से एकदम यम्मी। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद राइट साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि हमारी डेली वीडियोस नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की ओर। ये मैंने लिया है मैदा। मैदा मैंने टू कप्स लिया है। और यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे लिया है ऑयल। ऑयल मैंने एक कटोरी में पाव उतना लिया है। और ये मैंने लिया है अजवाइन और थोड़ा सा नमक मैंने लिया है यहाँ पे स्वाद अनुसार। और मैं यहाँ पे baking soda यूज़ कर रही हूँ। इसकी जगह आप कर्ड यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने लिया है पानी कलाने के लिए, आटा गूंदने के लिए। तो फर्स्ट अब इसमें हमारे जो इंग्रेडिएंट्स थे अजवाइन, नमक और सोडा, इन तीनों को हम डाल लेंगे। अजवाइन को आप डालने से पहले थोड़ा हाथ में मसल लें, मसल के फिर डालें इसमें। और अब हम बना लेते हैं आटा। आटा आप जो गूंदेंगे वो एक्चुअली एकदम सख्त भी नहीं रहना है और एकदम नरम भी नहीं रहना है, मीडियम टाइप। मैं एक्चुअली गूंदने के बाद आपको बताती हूँ। पहले देखिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के अच्छे से इसे मिक्सअप कर लिया। और अब हम इसमें डाल लेंगे ऑयल। ऑयल जो मैंने यहाँ पे लिया है क्वांटिटी के हिसाब से, तो टू कप्स मैंने लिया था आटा और मैंने यहाँ पे देखिए पाव कप लिया है ऑयल। इसे डाल के हम अभी अच्छे से आटे में मिक्स कर लेते हैं। आपको आटे में पहले ऑयल डाल के इसलिए बनाना है जब भी आपके एक्चुअली जो Samose हैं एकदम क्रिस्पी आएंगे। तो देखिए आटे को एकदम से बहुत ही अच्छे से आप इसे कर लें ताकि ये क्रिस्पीनेस अच्छे से आए। तो देखिए मैं ऐसे कर रही हूँ जैसे एक्चुअली ऑयल जो है एकदम से बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए आप ऐसे मुट्ठी जब बांधेंगे तो ऑयल के साथ देखिए आटा एकदम से ऐसे मुट्ठी बनना चाहिए आपको जब तक इसमें हाथ चलाना है। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी। देखिए इसे छिनक छिनक के, because इसमें ऑयल ऑलरेडी है तो पानी बहुत ही कम पड़ेगा, तो बहुत ही थोड़ा थोड़ा पानी आप डाल के इसे अच्छे से आटा गूंद लें। तो ये अभी मैं गूंद लेती हूँ आटा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा गूंद के रेडी है। देखिए मैंने जैसे बोला था एकदम सख्त भी नहीं है और एकदम नरम भी नहीं है। अब इसमें हम ढक के थोड़े देर के लिए रख लेते हैं रेस्ट के लिए। अब हम चलते हैं फिलिंग की तैयारी करने। फिलिंग के लिए देखिए मैंने यहाँ पे लिया लिया है आलू। आलू को एकदम से मैश करके मैंने रख लिया है। और ये देखिए हमारे दूसरे इंग्रेडिएंट्स, ये मैंने लिया है राई और ये है amchur powder मैंने लिया है और ये मैंने लिया है garam masala थोड़ा सा और ये स्वाद अनुसार नमक। एक्चुअली हमने आटे में भी नमक डाला है तो यहाँ पे स्वाद अनुसार डाल लें। और ये मैंने लिया है बटाने। बटाने जो है हमने थोड़े से इसे गला के रख लिया है। और ये देखिए मैंने लिया है chilli powder थोड़ा सा, थोड़ा सा yellow powder लिया है एंड थोड़ा सा मैंने daniya powder लिया है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा ginger paste लिया है, गार्लिक हम नहीं डालेंगे। और ये मैंने green chillies को बहुत ही छोटे पीसों में काटा है और धनिया को भी एकदम छोटे पीसों में, सॉरी बहुत ही बारीक काट लिया है। ये धनिया का मैंने बीज भी यूज़ किया है, थोड़े से सौंफ यूज़ किए हैं और थोड़ा हमने डालना है ज़ीरा। तो देखिए इन सारे इंग्रेडिएंट्स हो गए। अब हम बना लेते हैं इसकी स्टफिंग। स्टफिंग के लिए मैंने बहुत ही थोड़ा सा इसमें डालना है ऑयल। ऑयल डाल के अब हम वन बाय वन इंग्रेडिएंट्स डालते चले जाएंगे। फर्स्ट मैं इसमें डाल लूँगी rai. Rai एक्चुअली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते तो it is optional, आप नहीं भी डाल सकेंगे तो it's okay. And इसके बाद मैं एक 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 इसमें इंग्रेडिएंट्स डालते चले जाऊंगी। ये देखिए मैंने डाल लिया है सौंफ। एक्चुअली सौंफ और ज़ीरा और अजवाइन ये सब जो हमने यूज़ किया है because of the digestion, because जैसे हम आलू यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे कुछ लोगों को इनडाइजेशन हो जाता है, इसीलिए हमने यहाँ पे सौंफ और ये धनिया के जो बीन्स मैंने यूज़ किए हैं और ज़ीरा जो यूज़ किया है, ये सब एक्चुअली डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छे से यूज़ होगा। तो एंड अगेन Halwai टाइप भी है, तो Halwai लोग जो यूज़ करते हैं ये सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के बना रहे हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे डाल लिया सौंफ, ज़ीरा मैंने डाल लिया, धनिया के बीन्स डाल लिए। अब मैंने यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ डाल लिए हैं। एंड नेक्स्ट मैं अभी इसमें अच्छे से इसे थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। आप इसे लो फ्लेम में ही रख के पकाएं because सारे इंग्रेडिएंट्स जो है जल जाएंगे तो टेस्ट अच्छे नहीं आएगा। और देखिए बटाने, बटाने मैंने डाले हैं और इसे अच्छे से फ्राई करें। एक्चुअली अगर आप यहाँ पे बटाने अगर आपने गलाए नहीं हैं तो थोड़ा पानी डाल के थोड़ी देर के लिए आप मसालों के साथ भी गला लेंगे, फिर उसके बाद में आलू डालेंगे फिर भी चलेगा। मैंने ऑलरेडी इसे एक्चुअली गला के रख लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी वो ginger paste जो मैंने लिया था, उसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इसके साथ।
गार्लिक हम यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, ओनली ginger. अच्छे से फ्राई कर लें। एंड uh, इसके बाद जो मेरे दूसरे इंग्रेडिएंट्स थे वो सारे इसमें डाल लेती हूँ। देखिए amchur powder, नमक और garam masala जो था ये मैंने सारे डाल लिए। और दूसरे जो chilli powder, yellow powder, daniya powder, ये सब मैंने डाल लिया। एक्चुअली yellow powder को मेरे एक्चुअली बहुत कमेंट्स आते हैं, हल्दी को मैं yellow powder बोलती हूँ। एंड देखिए सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया। थोड़ी देर फ्राई कर लें। फ्राई करने के बाद हम इसमें अब डालेंगे आलू। आलू जो हमने ऑलरेडी गला के मैश, देखिए एकदम फाइनली मैश करके रख लें। तो ये बन गया, ये अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है सारे इंग्रेडिएंट्स को। अब मैं इसमें लास्ट में डाल लेती हूँ धनिया पत्ता। धनिया जो एक्चुअली लास्ट में डालने से इसका फ्रेगरेंस बहुत ही अच्छे से रहेगा। अब मैंने स्टोव ऑफ कर लिया है। वेट करते हैं ठंडा होने तक। ठंडा होने के बाद हम Samose बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आटा जो गूंद के रखा था वो ले लिया है। हमारा जो स्टफिंग है वो रेडी है। उसके साथ हम एक्चुअली लेंगे थोड़ा सा पानी। पानी एक्चुअली Samose बनाने में हेल्प होगा। तो अब मैं आटे के छोटे-छोटे से लुई बना लूँगी, छोटे-छोटे से पेड़े बना लूँगी इसमें से। जैसे आप Samose थोड़े बड़े बनाने वाले हैं तो लुई इसके थोड़े बड़े बना लें, या आप छोटे-छोटे Samose चाहते हैं तो उसके छोटे लुई बना लें। तो देखिए ऐसे करके मैं अभी पेड़े बना लेती हूँ। देखिए आटा जो है अच्छे से आपने ऑयल डाला है तो बहुत ही नरम रहेगा आटा। आपको बस इसे पेड़े बना लेना है। तो देखिए ऐसे करके मैं अब सारे बना लूँगी। तो एक पेड़ा मैंने ले लिया है। अब इसे हम बेल लेते हैं। एक्चुअली आप जब इसे बेलने वाले हैं तो अब हम राउंड इन the shape नहीं करेंगे। आप हम क्या करेंगे, इसे अंडा शेप, देखिए इसे एकदम से लंबे में अंडा शेप जो होता है इस शेप में हम इसे बेल लेंगे। Because Samose के जो आप बनाने वाले हैं Samose के शेप ऐसे शेप में ही आएंगे। तो देखिए मैंने बना लिया है ऐसा शेप अंडा वाला। इसे मैं अभी बीच से इसे देखिए कट कर लूँगी।
तो देखिए ये हो गया। तो वन ऑफ द पार्ट हम इसे ले लेंगे और इसमें अब बनाएंगे samosa. इसे अब हम साइड कर लेते हैं। वन पार्ट को देखिए आप एकदम से ध्यान से देख लें। वन पार्ट को ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे अब हम डालेंगे पानी। पानी डाल के दूसरे वाला जो पार्ट है हमारा वो पार्ट लेके इसे इसे हम ढक देंगे। देखिए एकदम ध्यान से करिएगा। देखिए ऐसे करके ढक देंगे। अच्छे से प्रेस कर लें ताकि ये ओपन ना हो जाए ऑयल में डालने के टाइम पे। और इसे लेके जब आप इसे ओपन करेंगे तो इसे एक पॉकेट बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे अब हम डालेंगे स्टफिंग हमारी। और स्टफिंग अच्छे से देखिए एकदम नीचे से डाल लें, because ऐसा प्रेस करें ताकि ये जो शेप में है अच्छे से बैठ जाए। और आपकी एक स्टफिंग डालने के बाद हम फिर से क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे जो मेरा अंगूठा है वहाँ से हम फिर से यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा पानी। और यहाँ पे जो ऊपर वाला साइड है वहाँ पे भी थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। देखिए यहाँ पे जो एक्स्ट्रा हमारा आटा है ये साइज़ के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा है, इसीलिए देखिए एक टर्न ऐसा हम ऐसा कर लेंगे। एक टर्न करते हुए हमारा जो उधर का पार्ट है वो लेके आके इधर के पार्ट को जॉइन करना है। देखिए एकदम इजी तरीक़ा है Samose वाला। इसे करके अच्छे से प्रेस करें ताकि ये बाहर ना आए। जब आप इसे टर्न करोगे तो देखिए एकदम Halwai टाइप वाला samosa बनके रेडी हो जाएगा। तो अब मैं इसे सारे ऐसे ही करके Samose बना लूँगी, बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने हमारे जो Samose के शेप्स थे ये बना लिए हैं। अब हम इसे कर लेते हैं फ्राई। फ्राई करने के लिए ऑयल मैंने ऑलरेडी गरम के लिए रख लिया था। अब हम थोड़ा सा आटा डाल के इसे टेस्ट करेंगे कि हमारा ऑयल गरम है। तो देखिए हमारा ऑयल एकदम से गरम है। तो अब हम इसमें Samose डालना शुरू कर लेते हैं। एकदम एहतियात से डालिएगा because oil आपको हार्म कर सकता है। देखिए एकदम बहुत ही धीरे धीरे से, मेरे वो दो Samose तो एकदम से छूट गए थे हाथ से। तो ऐसे करके हम एकदम लो फ्लेम में इसे पकाएंगे। हाई फ्लेम में ऑयल जो है गरम कर लें और लो फ्लेम में इसे बनाएं, because जो करारापन होता है ना Samose का, वो आने के लिए आपको एकदम लो फ्लेम में पकाएंगे जब भी करारापन आएगा। और अंदर का जो आपका स्टफिंग में थोड़ा थोड़ा सा जो आपका सब्सटेंस नहीं गला होगा, because batane तो हमने सारे नहीं गलाए हैं, तो ये सारा भी अच्छे से गल जाएगा। तो देखिए थोड़ा कलर आ गया है और ये देखिए हमारा एकदम ब्राउनिश कलर Samose वाला आ गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
एकदम आसान तरीक़ा है और जो Incredience हमने यूज़ किए हैं, ये Incredience एकदम Halwai टाइप वाले हैं। आप यही Incredience यूज़ करिएगा। एंड इसे निकाल लेती हूँ मैं अभी। तो देखिए बन गए Samose. अब मैं इसे निकाल लेती हूँ सर्विंग प्लेट में। निकाल के आपको बताती हूँ बनने के बाद कैसे लग रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे Halwai टाइप Samose बनके एकदम तैयार है। एकदम जैसे मैंने बोला था, बाहर से एकदम क्रिस्पी है एंड अंदर से एकदम से यमी रहेंगे। मैंने इसे इमली और Hari Chutney के साथ सर्व किया है। इसकी रेसिपीज़ जो है मैं एक्चुअली डिस्क्रिप्शन में ऐड कर लूँगी, आप इसे चेक कर सकते हैं। देखिए शेप भी कितना प्यारा लग रहा है। ये थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ like, share और सब्सक्राइब करिएगा। Assalamualaikum.